Hi friends, once again welcome to Jx Knowledge YouTube and Facebook channel. दोस्तों, आप सबको एक बार फिर से Jx Knowledge में स्वागत है। दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं कुछ ऐसी चीज़ जो सबको चाहिए। क्या आपको चाहिए? जी जी, आपको चाहिए। हाँ, मुझे तो चाहिए। अरे मेरे दोस्तों को भी चाहिए। मेरे एक दोस्त है, उनके नाम है गोयल विक्रम, और मेरे एक और दोस्त है, उसके नाम है महेश जी। उन्हें बंगला चाहिए, कार चाहिए और क्या क्या नहीं चाहिए। और हमारे गोयल भाई को एक अच्छे वाइफ भी चाहिए। उन सब चीज़ चाहिए उन सबको। आपको भी कुछ चाहिए? जी हाँ, आज हम चाहिए के बारे में बात करेंगे। सो आप इस वीडियो के अंत तक बने रहे। देखिए, अंग्रेजी में एक वर्ड है जिसे कहा जाता है should, S C E O L D E, उच्चारण होगा should. Should से should बना, S H O U L D, should. और देखिए, should में आपको एल को साइलेंट रखना है, एल को उच्चारण नहीं करना है, एल को छोड़कर आपको उच्चारण करना है। तो क्या होगा उच्चारण? Should. तो should से should बना। सो इस पर आप ध्यान दीजिएगा। अब हम इसी शब्द से उन सारे बातों को करेंगे जो हमें चाहिए। सो should का पहचान होता है चाहिए। और दोस्तों, इस चाहिए से आप कई प्रकार के सेंटेंस को बना सकते हैं, लेकिन साथ में हम इस should के पास्ट को भी देखते हैं। जब आपको कभी किसी को कहना है कि मुझे कुछ चाहिए था, उस जगह पे आप लगाएंगे should have, और साथ ही साथ भूलना नहीं उसमें वर्ब के थर्ड फॉर्म का प्रयोग कर दें। यदि आप should have तक छोड़ देंगे तो हैव जो है वो एक एज ए वर्ब के रूप से काम करना शुरू कर देता है और उसके सामने क्रिया नहीं, उसके सामने कॉम्प्लीमेंट आ जाएगा। जैसे ही कॉम्प्लीमेंट आएगा उसका अर्थ हो जाएगा पास होना चाहिए। सो चलिए कुछ सेंटेंस के माध्यम से इसे समझते हैं। तो should का सेंटेंस बनाने के लिए हम फॉर्मूला लिख लेते हैं, subject plus should plus verb of the first form plus object. मुझे बाजार जाना चाहिए, I should go to market. मुझे कार खरीदना चाहिए, I should buy a car. Ramesh को मेरा घर आना चाहिए, Ramesh should come to my home. Pooja को पढ़ाई करना चाहिए, पूजा should learn, या आप स्टडी भी लगा सकते हैं। यदि मुझे नेगेटिव में सेंटेंस बनाना है और कहना है कि मुझे बाजार नहीं जाना चाहिए, सो हम कहेंगे I should not go to market. अब should not को एक साथ शुडंट भी कह सकते हैं। सो, और कुछ सेंटेंस को बनाते हैं, जैसे रितेश जी को दोस्तों से मिलना नहीं चाहिए। Ritesh should not meet with friend. आइए आप कुछ सवाल जवाब बनाकर देखते हैं। क्या मुझे आपसे मिलना चाहिए? Should I meet you? क्या रोहन को स्कूल जाना चाहिए? Should Rohan go to school? So दोस्तों, आप देखे होंगे कि should से किस प्रकार का सेंटेंस बनाया जाता है। अब हम कुछ अफसोस के बात कर लेते हैं, जैसे मुझे जाना चाहिए था, यानी आप जा नहीं पाए तो आप अभी अफसोस कर रहे, तो हम कैसे फॉर्मूला बनाएंगे? Subject plus should have plus verb of the third form plus object. मुझे कॉलेज जाना चाहिए था। I should have gone to college. पिताजी को दवा लेना चाहिए था। Father should have taken medicine. मुझे दिल्ली जाना चाहिए था। I should have gone to Delhi. अब इसका नेगेटिव बनाकर देखते, मुझे दोस्तों के साथ मिलना नहीं चाहिए था। I should not have met with friend. मुझे पूजा से बात करना नहीं चाहिए था। I should not have talk to Pooja. अब चलिए कुछ सवाल जवाब बनाकर देखते हैं। क्या मुझे उनसे बातें करना चाहिए था? Should I have talk to him? क्या उसे दिल्ली जाना चाहिए था? Should he have gone to Delhi? क्या उसे दारू पीना चाहिए था? Should he have drunk the wine? So दोस्तों, आप देखे होंगे किस प्रकार का सेंटेंस बनता है। सो, आपको कभी चाहिए और कभी चाहिए था बोलकर कुछ भी कहना है, सो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और देखिए एक लास्ट बात मैं बता देता हूँ। देखिए मैंने आपको पहले कहा था कि should के साथ हैव लगाए और प्लस थर्ड फॉर्म का प्रयोग करेंगे तभी चाहिए था होगा। और यदि आप should के साथ हैव लगाकर छोड़ देंगे, हैव जो है वो एक वर्ब के रूप से क्रिया करने लग जाएगा। इसके मतलब should का अर्थ होता है चाहिए और हैव माने पास, तो पास होना चाहिए। तो चलिए उसका भी कुछ सेंटेंस को बना लेते हैं। जैसे गोयल के पास एक कार होना चाहिए। Goyal should have a car. Mahesh भाई के पास एक बड़ी बिल्डिंग होना चाहिए। महेश भाई should have a big building. मेरे पास पैसा होना चाहिए। I should have money. मेरे पिताजी के पास एक बाइक होना चाहिए। My father should have a bike. So दोस्तों, आप इसे नेगेटिव और इंट्रोगेटिव में बनाने का प्रयास करें। सो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, परिवारों के साथ शेयर करें और जो अंग्रेजी सीखना चाहे उनके साथ भी आप शेयर करें।
और दोस्तों, यदि आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर दे और साथ ही साथ कॉर्नर पे दिए हुए बेल आइकन को प्रेस कर दे, जब भी मैं कभी नई वीडियो बनाऊं तो उसके नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और साथ ही साथ आप लाइक कर दे और कमेंट्स भी कर दे। नमस्कार।